हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका Techni Bazz के नए वीडियो पे। और गाइस आज की वीडियो जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना। अरे यार अभी तक तो गया नहीं भाई, मुझे वीडियो बनानी है, चल जा प्लीज। अरे यार पबजी का नया अपडेट आ रहा है, बस वही देख रहा हूँ, उसके बाद जा रहा हूँ। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और आपको पता ही लग गया आज वीडियो किस बारे में है। तो आज की वीडियो काफ़ी अच्छी होने वाली है, काफ़ी यूनिक होने वाली है, तो एंड तक जरूर देखना। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर करना। करते हैं वीडियो को शुरू। तो गाइस सबसे पहला स्टेप ये है कि आपको दो वीडियो बनानी है और जो वीडियो का फ्रेम वो बिल्कुल नहीं हिलना चाहिए। तो मान के चलिए आप एक पहले लेफ्ट में बैठ के बना ले कुछ इस तरीके से, और जो दूसरा आप बनाएंगे वो उस साइड बनाएंगे। बीच में इतना गैप होना चाहिए कम से कम। और दो वीडियो बनाने के बाद उसके बाद जो सारा काम होगा वो फ़ोन पे होगा। तो वीडियो बनाए हुए चलते हैं फ़ोन पे और उसके बाद दिखाता हूँ आपको आगे क्या करना है।
तो गाइज़ अब हम आ चुके हैं अपने फ़ोन पे, और फ़ोन पे आपको KineMaster ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर इंस्टॉल है तो अच्छी बात, नहीं तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि सारी एडिटिंग इसमें होनी है। तो इसको ओपन करने के बाद सबसे पहले हमें अपनी फ़ाइल ओपन करनी है। तो चलिए फटाफट से फ़ाइल ओपन कर लेते हैं। और रेशो आपको 16.9 का रखना है, इसी रेशो में हमने वीडियो को क्रिएट करना है। तो सबसे पहले हम वो फाइल ओपन करेंगे, उसमें से एक वीडियो हम ओपन कर लेंगे। तो हम पहले लेफ़्ट साइड वाली वीडियो ओपन करते हैं। और वीडियो ओपन होने के बाद ये देख सकते हैं सिक्सटीन पॉइंट नाइन रेशो में आ चुकी है वीडियो हमारी। उसके बाद हम क्लिक करेंगे लेयर पे, आपको राइट हैंड साइड पे लेयर दिख रहा होगा, लेयर में जाकर मीडिया पे जाएंगे और मीडिया में सेकंड वीडियो को हम जो राइट साइड पे थी उसको आप सेलेक्ट करेंगे। तो वीडियो के दोनों लेंथ को बराबर कर लेंगे और वीडियो को जो हमने अभी ऐड करा है उसको प्रॉपर उसकी स्क्रीन पे पोजीशन करना पड़ेगा हमें, तो वो काफ़ी ध्यान से करना होगा। उससे पहले हम इसकी ओपेसिटी कम कर लेंगे ताकि हम वीडियो को प्रॉपर अलाइन कर सकें। तो यहाँ से ओपेसिटी कम कर ली हमने, अब इसको प्रॉपर हम अलाइन करते हैं। और ये ध्यान रखना प्रॉपर वीडियो प्रॉपर अलाइन हो, नहीं तो वीडियो अच्छी नहीं बनेगी। तो हमने इस हिसाब से पूरा वीडियो को अलाइन कर लिया और उसको अलाइन करने के बाद अच्छे से हम फिर से इसकी ओपेसिटी जो हंड्रेड परसेंट कर देंगे और उसके बाद हमारी वीडियो बस ये बन के रेडी होगी। और उसके बाद हमें लास्ट स्टेप ये करना है कि आपको साइड में दिख रहा होगा राइट साइड पे स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन आ रहा है, तो हमने इस पर क्लिक करना है। जो लास्ट वाला ऑप्शन है राइट हैंड साइड पे, इसको हमने ओके कर देना है। तो देख सकते हो दोनों इमेज हमारे सामने आ चुके हैं वीडियो की। अब ये जो इमेज है इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे जिससे जो एक्स्ट्रा एरिया क्रॉप हुआ है वो प्रॉपर सही हो जाए। तो इसको थोड़ा सा क्रॉप करने के बाद ये हमारी वीडियो पूरी तरीके से रेडी हो गई है। अब इसको जितना टाइम देंगे उतनी अच्छी वीडियो बनेगी।
तो कैसे आप लोग, स्वागत है आपका आज मेरे चैनल पर।
तो थोड़ा बारीकी से और काम करेंगे तो बीच में जो लाइनिंग आ रही है ये भी नहीं आएगी, प्रॉपर फ्रेम एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। वीडियो जो हम शूट करते हैं वो बिल्कुल हिलनी नहीं चाहिए, फ्रेम उसका बिल्कुल हिलना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो फिर हमारे बीच में लाइन आती है जो आपको दिख रही है इस टाइम। अगर प्रॉपर वीडियो लाइन होगी तो ये लाइन भी नहीं आएगी। तो गाइस यही थी वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा चैनल सब्सक्राइब लाइक जरूर करना।